नमादा के बिसकोमान से खाद लेने को लेकर किसानों ने जम कर बवाल काटा इस दौरान हुई धक्का मुक्की में चार महिलाओं को चोटे भी आई हैं किसानों का कहना है कि एक ही काउंटर पर महिला और पुरुसों का दो लाइन लगा दिया जाता है जिसके कारण किसानों को काफी परिशानी होती है बिचौलिया बिना लाइन के ही कर्मियों की मिली भगत से आसानी से खाद लेकर चले जाते हैं जिसके कारण लाइन में दिन भर खड़ा रहने के बाद भी किसानों को खाद नहीं मिल पा रहा है वहीं किसानों ने कहा कि आलम तो ये है कि खाद लेने के लिए किसानों को काफी परेशानी होती है एक काउंटर बिसकोमान में बनाया गया है और एक काउंटर पर ही महिला और पुरुस की लंबी कतार लगाई जाती है जिसके कारण भी लोग अपने धैरे को खो देते हैं और उसी दोरान मारपीट की नौबता जाती है हंगामा की सुचना पर पहुँचे सदर SDPO ने कहा कि लाइन में आगे पीछे होने के कारण कुछ लोग आपस में उलज गए जिसके बाद पुलिस बलके सहीयोग से सभी को सही तरीके से लाइन लगाया गया जिसके बाद आसामी से लोगों को खाद मिल पाया यहां पर मुझे सुचना मिली कि बिस्कोमान में आज खाद वितरन हो रहा है तो काफी भीर है और लोग जो है लाइन में ही लगकर जो आगे पीछे करके अपना जो है खाद लेने का प्यास करते हैं इसके चलते हैं तो भीर था आपस में लोग उलगी रहे कहम पले लेंगे इस सुचना प्रात्वती में तुरती हम पहुचा हूँ उसका सब को जो है फ्रीस वाल के से लाइन अप करके और वितरन के सुचारूप से खरवाया जा रहा है